ये भी हाल में ही नोटिफिकेशन आया है, आया है, देखें, ये देखे होंगे। नोटिफिकेशन नहीं आया है, नोटिफिकेशन के पहले एक पूर्व चिट्ठी आई है, ठीक है, प्रेस विज्ञप्ति, और वो भी प्रेस विज्ञप्ति आई है कि एग्जाम जो 17 नवंबर को होना है उसके लिए, उसको लेकर के। तो इसमें जो कुल सीट बताई गई है वो बताई गई है एक हजार नौ सौ उनतीस, एक हजार नौ सौ उनतीस। तो ये तो टोटल सीट है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि पीडब्ल्यू जो Patna सेंटर के छात्र हैं वो इस पर विश्वास नहीं कर रहे होंगे। इसमें चूंकि और भी 35 सीट है, वो बोला एक, एक हजार नौ सौ चौंसठ सीट आएगा, ये 35 सीट किस विभाग में आएगा ये डिक्लेयर नहीं हुआ है, और ये एक हजार उनतीस सीट अलग-अलग विभागों में आएगी, 9 विभाग है। लेकिन pw only इस Patna सेंटर के छात्र एक हजार नौ सौ उनतीस सीट पे तो विश्वास नहीं कर रहे होंगे, तो वो लोग किस सीट को खोज रहे होंगे? मेरे हिसाब से यही सीट है। बहुत आप लोग कोशिश करेंगे तो इस पे जाएंगे, इसके नीचे का हमको नहीं लग रहा है कि आप लोग सोच भी रहे हैं, सोच रहे हैं। बस 336 सीट हम लोग ले लेंगे, बाद बाकी 1700 सीट बाद बाकी कोचिंग को दे देंगे, दे जाओ। 336 सीट हम ले लेंगे बस। और अगर मान लेते हैं कि डीएसपी यूएसपी में मान लो कि दिक्कत होता है हाइट वेट इस सब में, तो एक आध दो और ले लेंगे लेवल 9 का सीट। सुनिश्चित ये कर रहे हैं हम लोग कि हमारे बाद ही जब हम छोड़ें तभी कोई उसको ले पाए, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। और उसमें भी सबसे ऊपर टारगेट, जब हम पढ़ ही रहे हैं तो फिर हम ऐसा क्यों पढ़े कि हम जा करके और लेवल 7 की नौकरी करें। जब पढ़ ही रहे हैं इधर तो भैया एक ही बार में ले लेते हैं ना, काहे टेंशन इतना, हर साल क्यों पढ़ना है और एक ही सीट लेना है सबको। तो हमने तो यही सोचा है कि ये, और अगर बच गया तो ये, और उसके बाद जितना कोचिंग दिखता है उसको हम लोग ये दे देंगे, ले जाओ, इसमें आप लोग ले जाइए, लेकिन हम लोग कौन सा लेंगे, ऊपर वाला। क्योंकि तैयारी ऐसा करना है कि नौकरी मिले, चाकरी नहीं। तैयारी कैसे करनी है? नौकरी पाने की। चाकरी पाने की तैयारी तो सब कोई करता है, चाकरी तो हम भी कर रहे हैं, लेकिन आपको नौकरी करना है, और नौकरी करने के लिए कौन सा सीट चाहिए? एसडीएम।
सिंपल एसडीएम। उसके अलावा तो मुझे पूरा विश्वास है कि 200 का 200 सीट, लगभग 95% सीट हमारे छात्र लेकर आएंगे, हमारे ऑफलाइन के छात्र और ऑनलाइन के छात्र। मेरा तो यह मानना है। और हमें यह लगता है कि कुछ सीनियर प्लेयर्स को छोड़ दें तो जितने भी अच्छे स्टूडेंट हैं सब हमारे ही संस्थान में हैं, क्योंकि मैं ऑनलाइन भी पढ़ा रहा हूं, ऑफलाइन भी देख रहा हूं, तो मुझे नहीं लगता कि इतने टैलेंटेड बच्चे और भी होंगे। और जो हम बात बोल रहे हैं एकदम फैक्ट के बेस पर बोल रहे हैं, जज करके बोल रहे हैं, ये ऐसा नहीं कि हवाबाजी आपको दे रहे हैं। अगर आप लोग चाहेंगे तो इसका 95% सीट आप ही लोग के हाथ में होगा। ये ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों बच्चों को बता रहा हूं मैं, 95% सीट आपके हाथ में होगा अगर आप चाह जाएंगे तो, कोई नहीं ले सकता। आपके जैसा, आप लोगों के जैसा बैकग्राउंड, आप लोगों के जैसा स्किल, आप लोगों के जैसा मेंटल एबिलिटी, आप लोगों के जैसा कंटेंट किसी को नहीं दिया जा रहा है। अभी मैं परसों पढ़ा रहा था बिहार स्पेशल हिंदी माध्यम में, इधर साइड में एक लड़का बैठता है जहां पर वो मैडम बैठी है, उसने बोला बिहार स्पेशल दूसरी कोचिंग जहां से पढ़ के आया 10 घंटा पढ़ाया जाता है, और हम 10 घंटा तो हमको लगता है इंट्रोडक्शन देते हैं बिहार स्पेशल का। समझ गए आप? तो आप अभी दूसरी जगह गए नहीं हैं इसलिए आपको अंदाजा नहीं है, लेकिन अच्छा, और दूसरी जगह जाने की जरूरत है ही भी नहीं। यहाँ पर बहुत ऐसे छात्र हैं जो ऑनलाइन देखकर ऑफलाइन में आए हैं, इसका मतलब उन्होंने कुछ क्वालिटी देखी होगी तभी तो आए हैं। और अगर ऐसे छात्र हैं, मेरी पूरी उम्मीद है, मुझे लगता है इस बैच से भी कि कुछ बच्चों का नाम इस बैच से, हालांकि मैं ओवरऑल बात कर रहा हूं, इस बैच से भी कुछ बच्चों का नाम इसमें रहेगा, मेरा ये पूरा मानना है। और अगर नहीं रहा तो नींबू पानी है और कप है, माथा पे मार के तोड़ लीजिएगा, जला भी लीजिएगा, तोड़ियो लीजिएगा, काहे कि अभी नहीं तो UPSC के छात्र जो चश्मा पोंछ रहे हैं, ध्यान रखिए, एगो लेना है, ठीक है, सीट इस बार, तो ध्यान रखना है आपको भी, ठीक है। और अब अगर आप इतना अच्छा कंटेंट पे नहीं ले पाएंगे तो मेरा पूरा मानना है कि अब गलती आपकी नहीं, गलती हमारी होगी। इसलिए आप अब इसको प्रूफ करिए, और ये जो पद है इस पद में 90% हक आप ही लोग का होना चाहिए, ये मैं विश्वास करता हूं। 90%, 10% दे दीजिएगा, इधर दूसरे वालों को भी तो देना पड़ेगा। और ये पद आप लोग आराम से गिफ्ट के तौर पे दे दीजिएगा, ले जाइए। जो विभाग रहेगा अधिकारी उसका PW का रहेगा, बाद बाकी सब ऑर्डिनेट दूसरे वाला चल जाएगा।
समझ गए बात? तो इसको ध्यान दीजिए। होगा ऐसा? संभव करेंगे आप लोग? और महिलाओं को पूरे ताकत के साथ संभव बनाना है इसको। अगर आप लोग प्रीलिम्स मेंस में अच्छे से पहुंच गई तो आपको सच में कोई नहीं रोकेगा। अगर पीटी निकाल ली तो आप सच में कोई नहीं रोकेगा, ठीक है? इसलिए ध्यान रखिएगा, बढ़िया से करके जाना है, ठीक है?